हेलो दोस्तों, Jeet Academy 247 में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं एक इम्पॉर्टेंट सूचना जो कि बिहार सरकार से निकल कर के आई है उसके बारे में बात करेंगे। यह बताते हुए मुझे बेहद दुख भी हो रहा है और एक तसल्ली भी है कि चलो ये ठीक ही हुआ एक तरीके से, क्योंकि खबर ये है दोस्तों कि जो Bihar STET का एक जो एग्जामिनेशन 28 जनवरी को हुआ था ना, वो एसटीईटी ने उसे कैंसिल कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, खबर आप सही सुन रहे हैं कि एसटीईटी ने 2019 में ली गई परीक्षा को रद्द कर दिया है, जिसमें दो लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस अभ्यर्थी शामिल हुए थे। अब क्या है पूरा मामला, इसको हम लोग इस न्यूज़ के जरिए देखेंगे क्या है पूरा मामला। तो बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। जैसे देख सकते हैं कि ये जो आया है न्यूज़ निकल करके बिहार विश्वविद्यालय परीक्षा समिति Bihar बोर्ड स्कूल एग्जामिनेशन 2019 से निकल करके आई है, बिहार स्टेट ने ये रिलीज़ किया है। तो आइए देखते हैं मेन क्या है मुद्दा। तो यहाँ पे बात समझते हैं। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं Bihar Board द्वारा एसटीईटी, एसटीईटी परीक्षा 2019 को रद्द कर दिया गया है। कारण क्या था? बोर्ड का यह निर्णय एसटीईटी परीक्षा के बाद गठित जांच कमेटी के रिपोर्ट के बाद आया। दोस्तों, जांच कमेटी बैठाई गई थी, इसके बाद आया है कि कमेटी ने बोर्ड से परीक्षा को निरस्त करने की अनुशंसा की है और इस आलोक में बोर्ड ने एसटीईटी 2019 को रद्द कर दिया है। वही परीक्षा रद्द करने का बोर्ड ने शिक्षा विभाग को पुनः परीक्षा आयोजित करने के लिए अनुशंसा इंडिकेशन भी दिया है। चलिए और देख लेते हैं और क्या है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि एसटीईटी 2020 है ना, हाँ, यहाँ पे राज्य भर में 28 जनवरी को 317 केंद्रों पर ली गई थी। दो पाली में परीक्षा में दो लाख सैंतालीस हजार दो सौ इकतालीस परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इसमें प्रथम पाली में इक्यासी लाख सॉरी एक लाख इक्यासी हजार तीन सात सौ अड़तीस और दूसरी पाली में पैंसठ हजार पाँच सौ तीन परीक्षार्थी शामिल हुए थे। दोस्तों, ज्ञात हो कि 28 जनवरी को जो परीक्षा लिया गया था ना, प्रश्न पत्र के साथ कई पहलुओं पर जांच के लिए बोर्ड ने 4 सदस्यीय कमेटी गठित किया था। 4 सदस्यीय कमेटी का गठन मुख्य निगरानी पदाधिकारी के बोर्ड के नील कमल की अध्यक्षता में की गई थी। कमेटी के अन्य सदस्य प्रशासनिक पदाधिकारी संजय प्रियदर्शी, संजय सचिव निंकुज प्रकाश नारायण और निगरानी पदाधिकारी राजीव कुमार शामिल थे इसमें। तो ये मामला था पूरा। इसमें और क्या है, बोर्ड ने माना मोबाइल से लीक हुआ प्रश्न पत्र। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या हुआ कि एक इन्फॉर्मेशन ये भी आ रहा है कि बहुत सारे केंद्रों पर ना हंगामा हुआ था इस एग्जामिनेशन के दौरान, जिसके कारण यहाँ पे देख सकते हैं कि स्पष्ट रूप से कहा गया है कि एसटीटी परीक्षा के दौरान कई केंद्रों पर प्रश्न पत्र को लेकर सवाल उठे थे। इसके आलोक में इसके आलोक में बोर्ड ने माना कि परीक्षा दौरान मोबाइल के माध्यम से प्रश्न पत्र जांच जहां तहां भेजा गया है और सामाजिक विज्ञान के विषय के प्रश्न पत्र में अलग अलग ग्रुप में नहीं दिया गया, सभी प्रश्न को एक ही ग्रुप में डाल दिया गया। परीक्षा केंद्रों पर तोड़फोड़ हुआ था, हंगामा हुआ था, प्रश्न पत्र फाड़ना तथा मारपीट जैसी घटनाओं के दौरान प्रश्न पत्र को लीक करने की कोशिश भी की गई थी। इसी को मद्देनजर जो हमारा एसटीटी परीक्षा रद्द हुआ है दोस्तों। आगे देख लेते हैं और भी क्या है न्यूज़। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि प्रश्न पत्र सेटर के खिलाफ कार्रवाई अनुशंसा, ये जरूर होना भी चाहिए कि जो जिन्होंने ये सब प्रश्न पत्र लीक करवाए थे ना, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानून चलाया जाए उन पे। <clears throat> तो क्योंकि बहुत सारे लोगों का इसमें मेहनत है दोस्तों, ठीक है। जो लोग ऐसा किए, हंगामा किए वगैरह वगैरह किए, उनका तो दोष है ही, और जो व्यक्ति एग्ज़ाम दिए, मेहनत के साथ एग्ज़ाम दिए, उनका अच्छा भी रिजल्ट भी आ सकता था इस बार, लेकिन उनका सब पानी फिर जाएगा दोस्तों, बहुत ही दिक्कत होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रश्न पत्र सेटर के खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा में क्या है कि साथ ही बोर्ड ने बताया कि आज भेजे गए प्रेस रिलीज कंडिका जो कि सिक्स में उल्लेखित सामाजिक विज्ञान के प्रश्न पत्र सेटर के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए बिहार परीक्षा समिति द्वारा शिक्षा विभाग को अनुशंसा भेजी गई है। Bihar Board ने परीक्षा रद्द करने को लेकर छः सोलह मई को ही नोटिस जारी किया है। इसको आप देख सकते हैं, नोटिस में आपको मैं दिखा देता हूं जल्दी से। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा दोस्तों, लिखा हुआ है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना, और इसी में सारा चीज़ लिखा हुआ है कि बिहार विश्वविद्यालय जो विद्यालय परीक्षा समिति है ना, एसटीटी 2019 के संबंध में विभिन्न पहलुओं की जांच के लिए समिति के पदाधिकारियों की एक चार सदस्यीय कमेटी का गठन किया था, जिनमें इन लोगों ने भाग लिया था दोस्तों। तो चार यहाँ पे देख सकते हैं मेंबर्स, श्री संजय प्रियदर्शी प्रशासनिक पदाधिकारी, श्री निकुंज प्रकाश नारायण संयुक्त सचिव एवं श्री राजीव कुमार निगरानी पदाधिकारी, ये सब थे। तो बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहीं से सारा चीज़ मामला पता चला था और इसमें पूरा स्टेट ने बात किया है इसके बारे में। तो इसको एक बार देख लीजिएगा, पीडीएफ में मैं लगा दूंगा, कमेंट जो भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ पे आप इसको एक बार बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। न्यूज़ ये था दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे Like करें, Share करें अपने दोस्तों के साथ, और यदि आपका कोई सुझाव हो तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और हमारे चैनल पर नए हैं ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जो भी न्यूज़ आपको मैं अपलोड करूं जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thank you very much.